हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम कक्षा छः से आठवीं की गतिविधि पत्रक नंबर आठ करेंगे। दिनांक है इसकी 25 January 2022 और इसको शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहे। चलिए आज की worksheet देखते हैं। उससे पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। डियर लर्नर्स, आप लोग मोबाइल या लैपटॉप पर गेम्स तो खेलते ही होंगे, बट क्या आपने कभी अपनी लाइफ में कॉम्पिटिटिव गेम फील्ड बैटल दिया है? एक ऐसा बैटल जहां पर आप लाइव थाउजेंड्स ऑफ लर्नर्स के साथ कम्पीट कर सकते हो एंड साथ ही scholarships, medals and merit certificates भी जीत सकते हो। ये सब पॉसिबल है Unacademy Combat में, जिसमें इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के थ्रू फ्रेम्ड क्वेश्चंस होंगे both in English and Hindi. Real time leader board generate होगा after every question. Personalise scores and rating से आप अपना परफॉर्मेंस इवेल्युएट कर सकते हैं। डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा हर क्वेश्चन का। और सबसे इंपॉर्टेंट, टॉप परफॉर्मर्स को मिलेगा merit certificate, medals and you can win scholarships worth rupees one crore. ये कॉम्बैट एक फ्री लाइव टेस्ट है जो class 6 से ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट्स दे सकते हैं एवरी संडे अनअकैडमी के ऐप या वेबसाइट पे। टोटल थर्टी क्वेश्चंस होंगे जिन्हें आपको 45 से 60 मिनट में सॉल्व करना होगा। साथ ही अनअकैडमी लाया है limited period offer. 12 month and above के प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा थ्री मंथ का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। इसी तरह 12 मंथ एंड अबव के आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा सिक्स मंथ का क्रिएटिव कॉर्नर सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं। मेरा code B L O W M ten use करें टू इनरोल फॉर फ्री। इतना ही नहीं, इस कोड से आप कोई भी सब्सक्रिप्शन बाई कर सकते हैं टेन परसेंट ऑफ पर। सो लर्नर्स, अनअकैडमी के साथ let's crack it. Okay so students, चलिए अब worksheet देखते हैं। क्या आप जानते हैं कि गणतंत्र दिवस प्रतिवर्ष 26 January को मनाया जाता है? ठीक है, आप सभी को पता होगा कि गणतंत्र दिवस जो है हर वर्ष 26 January को मनाया जाता है। इस दिन 1950 में भारत का संविधान यानी जो नियमों की किताब है लागू हुआ था। तो भारत में नियम, जो भारत का संविधान है वो लागू हुआ था 1950 में 26 January के दिन, ठीक है। और तभी से 26 January को प्रतिवर्ष गणतंत्र दिवस मनाया जाता है, प्रतिवर्ष 26 January को, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक पिक्चर आपको दे रखी है, चित्र में कौन सा राष्ट्रीय पर्व मनाया जा रहा है? तो आपको पता होगा गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है यहाँ पर, ठीक है।
उसके बाद हमारे राष्ट्रीय ध्वज में रंगों की संख्या लिखिए। तो राष्ट्रीय ध्वज में कितनी रंगों की संख्या होती है? जो हमारा नेशनल फ्लैग है भारत का तिरंगा, उसमें कितने रंग होते हैं? तो तीन रंग होते हैं। उसके बाद मार्चिंग टीम द्वारा बनाई गई आकृति का नाम बताइए। तो ये कौन सी शेप बना रहे हैं ये लोग? तो देखिए अगर आप देखें तो ये ट्राइंगल बन रहा है, है ना। मार्चिंग टीम जो है वो कौन सी शेप बना रही है, कौन सी आकृति बना रही है? त्रिभुज बना रही है। उसके बाद ऊपर दिए गए चित्र की मदद से नीचे दिए गए ध्वज में रंग भरिए। तो यहाँ पर आपको ये जो ध्वज है, ये जो तिरंगा है, इसमें रंग भरना है। तो आप सभी को पता है कौन से कौन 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 से कलर होते हैं तिरंगे में, और आपको ये भी पता होगा कि कौन सा पहले आता है, तो उस हिसाब से हम लोग यहाँ पर रंग भरेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले ऑरेंज कलर आएगा। ठीक है, सबसे पहले हम लोग ऑरेंज कलर यहाँ पर रंगेंगे। ठीक है, उसके बाद वाइट कलर ही रहता है बीच में, और लास्ट में ग्रीन कलर आता है। ठीक है, तो हमने ऑरेंज फिल किया, अब हम ग्रीन कलर यहाँ लास्ट में फिल कर देते हैं। आप अच्छे से अपनी कॉपी में रंग भरिएगा। ठीक है, पहले आप ड्रॉ करेंगे इस नेशनल फ्लैग को, तिरंगे को, उसके बाद इसमें रंग भी भरेंगे। ठीक है, तो ये रंग भर दिया मैंने ग्रीन, और ये जो बीच में सर्कल है इसमें हमारा ब्लू कलर आएगा। ओके, तो ये ब्लू कलर से हम रंगेंगे इसको, तो इसमें ब्लू आ गया। तो इस तरीके से आपको ये करना है, रंग भरना है। ठीक है, तो ये देखिए इस तरीके से कलर हो जाएगा। उसके बाद देखते हैं आगे क्या बोला गया है। मैंने केसरिया रंग जिस आकृति में भरा है उसका नाम डैश है। तो ये जो आकृति है ये कौन सी है? इस, ये आयत है, रेक्टेंगल है। ठीक है, आयत। मैंने हरा रंग जिस आकृति में भरा भरा है उसका नाम डैश है। तो हरे रंग वाला ही आकृति भी आयत की ही है। देखिए आयत यानी रेक्टेंगल। मैंने नीला रंग जिस आकृति में भरा है उसका नाम डैश है। तो ये देखिए नीले रंग वाली आकृति का नाम है गोला। ठीक है, ये सर्कल है यानी गोला है। ओके, फिर देखिए नीचे दिए गए चित्र में वर्ग, आयत, वृत्त और त्रिभुज गिनिए। चित्र में अपने मनपसंद रंग भी भरिए। तो यहाँ पर भी आपको चित्र दिया गया है, इसमें आप रंग भरेंगे और साथ ही साथ इसमें जितने वर्ग हैं, जितने आयत हैं और वृत्त और त्रिभुज, वर्ग, आयत, वृत्त और त्रिभुज, इन सबको हमें गिनकर यहाँ पर लिखना है। तो सबसे पहले हम क्या गिनेंगे? सबसे पहले हम लोग वृत्त गिनेंगे। ठीक है, यानी सर्कल्स। तो कितने सर्कल्स हैं इस पिक्चर में, आइए गिनते हैं। तो सबसे पहले ये एक सर्कल हो गया वन, फिर इन ये देखिए इसकी जो आंखें हैं ये ये भी वृत्त हैं, दो सर्कल हैं यहाँ, इनकी आंखें भी अगर गिने तो, तो ये वन सर्कल, ये टू, थ्री सर्कल अंदर की तरफ, ठीक है, थ्री सर्कल हो गए इस तरीके से। उसके बाद ये फोर सर्कल, चार हो गए, चार, पाँच, छः, सात, इनके अंदर भी दो छोटे छोटे हैं। तो अभी one two three four five six seven eight nine, ठीक है, अभी तक हमने नाइन गिने हैं, नाइन। उसके बाद देखिए ये दो, ये दो इसके आंखें, नाइन टेन इलेवन, इलेवन हो गए। फिर ये ट्वेल्व और ये थर्टीन, और थर्टीन के बाद fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty, यानी बीस, ट्वेंटी हो गए। ट्वेंटी वन, बाईस, ये तेईस, ये चौबीस, ट्वेंटी फोर हो गए, twenty five, twenty six, twenty seven. तो टोटल हमारे कितने वृत्त हो गए, कितने सर्कल हैं, ट्वेंटी सेवन हैं। तो ट्वेंटी सेवन यहाँ मैंने गिनती लिख दी, आप साथ ही साथ इस पिक्चर को भी रंग करेंगे यानी कलर करोगे इस पर, ठीक है। उसके बाद आयतों की संख्या, तो आयत यानी रेक्टेंगल, तो रेक्टेंगल अगर हम देखें तो इसमें बहुत सारे हैं, one two three four five six, फिर सेवन एट नाइन टेन, फिर eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty one twenty two twenty twenty four twenty five twenty six twenty seven twenty eight twenty nine thirty. तो इस तरीके से अगर हम सारे गिने, कुल मिलाकर अगर आप गिने तो ये हमारे थर्टी सिक्स होंगे, ठीक है। उसके बाद त्रिभुजों की संख्या जल्दी से देख लेते हैं। तो एक त्रिभुज ये हो गया वन, फिर ये टू हो गया, ओके, एंड then और कहाँ पर है देखते हैं। और अगर थोड़ा और जूम करके यहाँ पर देखें तो ये भी देखिए छोटे छोटे त्रिभुज ही हैं हमारे। तो तीन यहाँ से हो गए, दो ये बड़े बड़े हो गए, तो ये हमारे कुल पाँच हो जाएंगे, ये काफ़ी कम है। उसके बाद वर्गों की संख्या, वर्ग क्या होते हैं, squares one two three four five six seven eight, ठीक है। उसके बाद नाइन टेन, फिर eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen और ये एटीन। ओके, इस तरीके से ये हमारे एटीन हो जाएंगे वर्ग, तो ये एटीन। तो इस तरीके से आप काउंट करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, साथ ही साथ इस पिक्चर को रंग भी करेंगे। और यही आज की worksheet थी, आशा करती हूँ आपको समझ आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में। Thank you for watching.